कई बार जब भी कोई एक्टर ऑडिशन देता है तो उससे पूछा जाता है कि आपके पास कोई पास्ट एक्सपीरियंस है। कई बार कोई राइटर, डायरेक्टर, फिल्म मेकर या फिर डीओपी भी काम मांगने जाते हैं तो उनसे पूछा जाता है कि आपने पहले कभी कहीं काम किया है। अब जो फ्रेशर हैं वो अपना क्या एक्सपीरियंस दिखाएंगे, उनकी गाड़ी वहीं पर अटक जाती है। तो क्या इसका मतलब ये हुआ कि जो टैलेंटेड लोग हैं और वो फ्रेशर हैं तो क्या उन्हें काम नहीं मिल सकता? क्या और कोई रास्ता नहीं, कोई ऑप्शन नहीं है? बिल्कुल है, ऑप्शन है शॉर्ट फिल्म्स। कैसे बताऊंगा आज के FilmyFunday में। Hello friends, welcome to FilmyFunday JoinFilms academy. मैं हूं आपका अपना virendra rathore और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google Joinfilms YouTube channel. Short film अपने आप में आज एक तरह से वर्क प्रोफाइल बन सकता है। मैंने खुद अपनी लाइफ में ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल देखे हैं, जैसे कि श्रीवन एसालियन, उन्होंने फिल्म बनाई थी स्ट्रिप्ड और उसकी वजह से उन्हें बाद में बॉलीवुड में बहुत आसानी से काम मिला। JoinFilms के चैनल पर ही अवेलेबल है, जरूर देखिएगा। अनुराग कश्यप ने भी अपने करियर की शुरुआत ऐसे की। तो आप जिस भी प्रोफेशन में जाना चाहते हैं आप शॉर्ट फिल्म से शुरुआत कर सकते हैं, लेकिन शॉर्ट फिल्म कैसे बनाते हैं और आपको क्या-क्या करना होगा ये पूरा आज मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं। अगर चैनल से पहली बार जुड़े हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि इस तरह से बॉलीवुड में एंट्री के इंफॉर्मेटिव और नॉलेज से भरे हुए वीडियो आपको सबसे पहले मिले। देखिए, नए फिल्म मेकर और एक्टर्स को फिल्म के बारे में ज्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज नहीं होती है। अब ऐसी सिचुएशन में शॉर्ट फिल्म ही सबसे बेस्ट ऑप्शन है जिसकी मदद से नए आर्टिस्ट अपनी शोरील तैयार कर सकते हैं और उनका पोर्टफोलियो के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा एक और बेनिफिट होता है, शॉर्ट फिल्म की मदद से उन्हें फिल्म मेकिंग के सारे प्रोसेस पता चल जाते हैं और एक बेसिक अनुभव भी हो जाता है कि किस तरह से फिल्म मेकिंग का काम होता है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस के लिए शॉर्ट फिल्म कितनी जरूरी है। अब सवाल उठता है कि शॉर्ट फिल्म बनाएं कैसे। तो आज मैं स्टेप बाय स्टेप डिटेल में सब कुछ बताऊंगा, इतनी डिटेल में कि अगर आपको फिल्म मेकिंग के प्रोसेस का पता भी नहीं है तो भी ये वीडियो देखकर आप शॉर्ट फिल्म बना सकते हैं। तो कोई भी शॉर्ट फिल्म बनानी हो, फिर वह चाहे शॉर्ट हो या फीचर, तो सबसे पहले आपको एक स्क्रिप्ट लिखनी होगी। तो शॉर्ट फिल्म में जो आपका ट्रीटमेंट है, जो आपकी कहानी है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कुछ देर की ही, अ, शॉर्ट फिल्म बनाएं, मतलब 5 मिनट के आसपास की ही, अ, समय सीमा की कोई कहानी को चुनें। उसमें लोकेशन कम हो, उसमें आर्टिस्ट कम हो, इस बात का ध्यान रखें ताकि आपका बजट भी कम इन्वेस्ट हो। अब आती है बात ट्रीटमेंट की। ट्रीटमेंट पे ज्यादा ध्यान दें, उसके लिए आप हमारे ऑन लोकेशन वीडियोस देख सकते हैं, उससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा। कोई से भी जोनर के लिए, जिस जोनर में आपको बहुत कॉन्फिडेंस है, फिर भले वो हॉरर हो, थ्रिलर हो, कॉमेडी हो, रोमांटिक हो, फैमिली ड्रामा हो या कुछ भी, आप उस चीज को चुनें जिस चीज को लोग देखना चाहते हैं। शॉर्ट फिल्म में कई बार होता यह है कि फिल्म मेकर बहुत ज्यादा मैसेज ओरिएंटेड कर देते हैं, जिससे कि वो एंटरटेनमेंट वैल्यू हट जाती है। तो मैसेज भी देना है तो एंटरटेनमेंट के साथ दें, जैसे कि, आ, राजू हिरानी करते हैं, उनकी हर सीन में, हर फिल्म में मैसेज भी होता है लेकिन एंटरटेनमेंट वैल्यू भी होती है। अब अगर आपने कहानी चुन ली है तो आपको आप जरूरत है स्क्रीन प्ले की। स्क्रीन प्ले पर मैंने पहले ही डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, उसको देख लीजिएगा। और अगर स्क्रीन प्ले को आप बहुत अच्छे से घर पर रहकर सीखना चाहते हैं तो JoinFilms academy में जो नंबर दिया है उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप पता कर सकते हैं कि आप कैसे ऑनलाइन ये सब चीज़ें बड़ी आसानी से सीख सकते हैं।
अब स्क्रिप्ट हो गई, स्क्रीन प्ले हो गया, अब आती है बारी बजट की। बजट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके पास मैं जानता हूं लिमिटेड बजट होगा, तो उसको बहुत ही प्लानिंग के साथ अगर आप प्लान करेंगे तभी फिल्म आपकी बजट में खत्म भी होगी, लेकिन देखने में उसकी क्वालिटी भी अच्छी होगी। आप अपनी शॉर्ट फिल्म को बहुत बजट में बना सकते हैं क्योंकि आपकी फिल्म में एक्टर से लेकर डायरेक्टर, राइटर, एडिटर और सिनेमेटोग्राफर सभी नए होते हैं और वो अपने पोर्टफोलियो को मजबूत करने के लिए एक दूसरे की मदद से शॉर्ट फिल्म बनाते हैं। तो ऐसे में कास्ट एंड क्रू का बजट पूरी तरह से बच सकता है। तो यदि आप story, number of character, limited location etcetera चीजों पर ध्यान रखेंगे तो बहुत कम बजट में शॉर्ट फिल्म बना सकते हैं। अब बारी आती है कास्ट एंड क्रू की। ज्यादातर नए फिल्म मेकर एक ही गलती करते हैं जब वो कास्ट एंड क्रू को चूज करते हैं। वो क्या करते हैं, अपने दोस्त को, अपने दोस्तों को या पहचान वालों लोगों को रख लेते हैं। ऐसा ना करें। आपके शहर में, आपके आसपास भी कुछ अच्छे क्रिएटिव टेक्नीशियंस होंगे, कुछ बहुत अच्छे एक्टर होंगे, उन्हें ढूंढिए। इससे आपको एक फिल्म मेकिंग का पूरा प्रोसेस पता चलेगा कि एक्टर ढूंढने में कितनी मेहनत लगती है, एक सिनेमाटोग्राफर ढूंढने में कितनी मेहनत लगती है। तो अच्छे टेक्निकल लोगों के साथ ही बनाएं, तभी आपका जो क्रिएटिव प्रोजेक्ट है वो एक कंप्लीट कमर्शियल प्रोजेक्ट की तरह बनकर तैयार हो पाएगा। तो कहने का मतलब यही है कि अगर उसमें टैलेंट नहीं है तो ज़बरदस्ती किसी को भी शामिल ना करें। अगर आप एक एक्टर हैं तो स्क्रिप्ट और रोल को देखकर ही अपना रोल चूज करें, ना कि सिर्फ मेन लीड के आकर्षण में फंस जाएं। वैसे भी मैंने हमेशा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस, प्रैक्टिकल ट्रेनिंग पर ही जोर दिया है। जैसे कि JoinFilms academy के जितने भी कोर्स हैं उसमें मैं क्या बोलता हूं, learn film acting by acting in films, इस तरह के कोर्सेज में आप आइए, या learn film making while making a film, इस तरह का प्रैक्टिकल Filmmaking Course कीजिए। तो आप अगर शॉर्ट फिल्म बनाएंगे तो आप अपनी जगह पर रहते हुए बड़े आराम से इस एक्सपीरियंस को ले सकते हैं। शॉर्ट फिल्म मेकिंग के समय में कैमरे का चुनाव बजट को ध्यान में रखकर करें। सबसे बेस्ट ऑप्शन है अगर आपके किसी दोस्त के पास अच्छा कैमरा है और वो अच्छा सिनेमाटोग्राफर है तो ऐसे लोगों को प्रोजेक्ट में शामिल कर सकते हैं। वैसे आजकल मोबाइल फोन में भी इतने अच्छे कैमरे की क्वालिटी होती है जिसकी मदद से शॉर्ट फिल्म बड़ी आसानी से बनाई जा सकती है। आप अपने बजट के हिसाब से कैमरा और मोबाइल चुन सकते हैं। अब अगर कास्ट एंड क्रू भी फाइनल हो गया तो मेन बात है लोकेशन की। लोकेशन बहुत सोच समझ के चुनें, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम पहचान के किसी घर को, ऑफिस को चूज कर लेते हैं, लेकिन फिर वहां पर लोगों का आना जाना होता है, कुछ शोर शराबा होता है, अड़ोस पड़ोस की आवाज़ होती है या एम्बियंस साउंड बहुत होता है, तो हम उतने अच्छे से शूट नहीं कर पाते हैं। तो जो भी लोकेशन चुननी है आप सिर्फ फोटोग्राफ देख के ना चुनें, आप वहां जाके विजिट करें, 15-20 मिनट देखें वहां पर कैसा माहौल है, क्या-क्या चीज़ें जो आपको हटानी पड़ेंगी तो उनसे पूछ लीजिए कि हम हटाएंगे और इतनी देर तक कोई आवाज़ ना होने पाए। क्योंकि कई बार कई नए फिल्म मेकर मेरे पास लाते हैं कोई फिल्म, तो पता चल रहा है कोई सीन चल रहा है और पीछे से कुकर की सीटी की आवाज़ आ रही है, क्योंकि जिसका घर लिया लोकेशन पे वो तो अपना काम करेगा, वो तो रोकेगा नहीं, तो पहले से ही उनसे रिक्वेस्ट कर लें। मैं आपको सजेस्ट करूंगा जब भी आप शॉर्ट फिल्म बनाएं ज़्यादा से ज़्यादा इंटीरियर सीन प्लान करें, मतलब अंदर के, और अगर बाहर का कोई शॉट है भी तो ऐसी जगह चुनें जहां पर ज़्यादा भीड़ भाड़ ना हो, अदरवाइज आपका काफ़ी सारा समय उस भीड़ को कंट्रोल करने में और समझाने में लग जाएगा। तो कोशिश करें कि अच्छे से इंटीरियर के सीन ज़्यादा लें, अगर एक्सटीरियर करना भी है तो कम से कम कम भीड़ वाली जगह में करें। यहाँ जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है नए फिल्म मेकर को, और मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप साउंड का ध्यान रखें। सब लोग शूट तो कर लेते हैं लेकिन साउंड के बारे में सोचते ही नहीं।
आपको जो साउंड चाहिए, जो आपके डायलॉग्स हैं वो प्रॉपर आने चाहिए, क्योंकि आप डबिंग स्टूडियो में तो जा नहीं पाएंगे डबिंग करने के लिए। तो क्या करें, आप अपने जो मोबाइल है उसमें भी लेपल माइक ले सकते हैं, वायरलेस माइक ले सकते हैं, या आप अपने कैमरे में भी माइक को लगा सकते हैं। लेकिन साउंड का खास तौर से ध्यान रखें कि साउंड प्रॉपर आए आपके पास शूटिंग के टाइम पे। मैं साउंड पे सबसे ज़्यादा इसलिए आपको फोकस करने को बोल रहा हूँ क्योंकि बाकी सब चीज़ों पे ध्यान चला जाता है, लेकिन साउंड अगर सही नहीं है तो आपका जो प्रोडक्ट बनेगा, फिल्म बनेगी, बड़ी ही अनप्रोफेशनल बनेगी, उसकी क्वालिटी बड़ी ही डिग्रेडेड होगी। अब सब कुछ हो जाने के बाद बात आती है पोस्ट प्रोडक्शन की। तो सबसे पहले आजकल ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर हैं जो आप अपने ही लैपटॉप या कंप्यूटर पे डाउनलोड करके उसमें एडिट कर सकते हैं। सबसे आसान तो वही होगा। आप कोई ऐसा एडिटर भी खोज सकते हैं जो नया है लेकिन उसमें टैलेंट है, तो एडिटर को भी उसके पोर्टफोलियो के लिए आपकी फिल्म काम आ जाएगी, तो वो आसानी से आपके साथ काम करने को राजी हो जाएगा। इसके बाद साउंड का ही काम बाकी रहा, तो डायलॉग तो आपने सिंक साउंड में रिकॉर्ड कर लेंगे, बाकी बैकग्राउंड म्यूजिक, फोले आदि के लिए आप ऑनलाइन सर्च कर सकते हैं। बहुत आसानी से आपको फ्री साउंड मिल जाएंगे, या फिर किसी नए साउंड आर्टिस्ट को भी खोज सकते हैं जो खुद अपना काम दिखाने के लिए आपकी तरह काम कर रहा है, तो वो बजट में भी आ जाएगा या हो सकता है फ्री में भी आपको साउंड प्रोवाइड कर दें। अब आती है कि फिल्म तैयार हो गई, इसको रिलीज कहाँ करें। देखिए, जब से यूट्यूब आया है शॉर्ट फिल्म्स को एक बहुत इंपॉर्टेंस मिली है। आप चाहें तो आप अपने चैनल पर रिलीज़ कर सकते हैं, हाँ, लेकिन अपने चैनल पर रिलीज़ करेंगे तो शायद उतने व्यूज़ ना मिले आपको, लोग ना देख पाएँ, क्योंकि अगर आपका चैनल नया है तो उसकी ऑडियंस बिल्ड नहीं हुई होगी। आप JoinFilms ओरिजिनल पर भी शेयर कर सकते हैं, क्योंकि JoinFilms ने एक बहुत अच्छा रेवेन्यू मॉडल बनाया है। अगर आपका कंटेंट हम JoinFilms ओरिजिनल पर पब्लिश करेंगे तो जो भी रेवेन्यू अर्न होगा उसमें मैक्सिमम जो शेयर है वो आपके पास जाएगा। लेकिन आपको बेनिफिट ये मिलेगा कि JoinFilms अपने आप में एक पूरी तरह से प्रोडक्शन कंपनी है, एक डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी है, तो आपको प्रमोशन और रिलीज बहुत प्रॉपर मिल पाएगा। तो उसके लिए अगर आप कांटेक्ट करना चाहते हैं तो जो नंबर आपको स्क्रीन पर दिख रहा है उस पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि मेरा मकसद यही है कि अगर आप लोग इस तरह से आसपास टीम खोज कर एक अच्छी चीज़ बना रहे हैं और वो चीज़ हमें अच्छी भी लगती है, तो क्यों ना उसको बेहतरीन प्लेटफॉर्म से रिलीज भी कर दिया जाए। तो उसके लिए मैं अपना पार्ट आपके साथ जोड़ने के लिए तैयार हूं। अगर आपने टीम बना ली और सब लोगों को तैयार कर लिया तो मुझे भी अपनी टीम का हिस्सा मानिए, मैं उसको बहुत अच्छे से प्रमोट भी करूंगा और रिलीज भी करूंगा, और जो भी रेवेन्यू आएगा उसका मैक्सिमम शेयर आपके पास आएगा। यूट्यूब के अलावा आप अपनी फिल्म को देश विदेश में फिल्म फेस्टिवल में भी भेज सकते हैं। यदि आपकी फिल्म फिल्म फेस्टिवल में सेलेक्ट हो जाती है तो आपको बहुत जल्दी नोटिस किया जाएगा। आजकल तो शॉर्ट फिल्म के चलन के बढ़ने की वजह से फिल्म फेयर अवार्ड भी शॉर्ट फिल्मों को दिया जाने लगा है। तो ये था वीडियो आज का शॉर्ट फिल्म पर। बात इसमें अलग ये थी जो मैं कंक्लूड करके बता दूं, मैं ये चाहता हूं कि JoinFilms जिस तरह से एक मिशन की तरह आगे बढ़ रहा है और हमारी कम्युनिटी भी ग्रो कर रही है, तो क्यों ना अपनी अपनी जगह पर रहते हुए आप लोग भी एक ग्रुप फॉर्म कर लें, क्रिएटिव लोगों का, टेक्निकल लोगों का, आर्टिस्ट लोगों का, और वहीं पर आप कुछ क्रिएटिव बनाएं और उसको हम अच्छे से दुनिया तक पहुंचाएं। ये मिलजुल कर जब हम आगे बढ़ेंगे तो हमारे अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, बहुत कुछ नया सीखेंगे और हमें ऑडियंस भी मिलना शुरू हो जाएगी। और इस तरह से आपकी वजह से सिर्फ एक फिल्म मेकर अगर इस तरह से टीम बना ले, बहुत सारे लोगों के पोर्टफोलियो बन जाएंगे, बहुत सारे लोगों के पास उनका काम हो जाएगा दिखाने के लिए। तो आपको ये मेरा आइडिया कैसा लगा, आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, या और कोई सजेशन है तो कमेंट करके मुझे जरूर बताइए। और आप कब अपनी फिल्म शुरू कर रहे हैं ये भी कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
JoinFilms में और भी बहुत सारे वीडियो अवेलेबल हैं जिनसे कि आपको प्रॉपर प्रोफेशनल गाइडेंस मिलेगी। भले ही आप एक्टर बनना चाहते हो, राइटर बनना चाहते हो, फिल्म मेकर बनना चाहते हो, सिंगर बनना चाहते हो, आपको हर तरह के इस पर वीडियो मिलेंगे, भले वो फेक ऑडिशंस पे हो कि ऑडिशन कैसे देने चाहिए, इस पर भी डिटेल वीडियो अवेलेबल है।
I can, I will join films someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे JoinFilms एक दिन।